बिस्मिल्लायर्वार्वार्वार्वेम, अस्टामलीकुम students, students, आज हम variables यनि डिस्कस करेंगे PHP में, ठीक है, PHP में variables को किस तरह से हम declare करेंगे और किस तरह से use करेंगे, लास्ट लेक्शर में मैंने आपको PHP की installation और PHP का syntax और server कैसे start करना है, उसका आपको मैंने details से बता दिया, अब फर्दर आगे हमारा अब इस में क्या चीज हमने और मजीद इसमें सीखनी है, तो हम याज variables देखेंगे, कुछ general चीजें देखेंगे, उसके बाद हमारा अगला इस जो सा topic होगा, वो हमारा database, नहीं, database application के उपर होगा, ठीक है, क्योंकि exams में एक question जरूर database application से आता है, और वो इंशाल्ला हम अगले lecture में database पे working करेंगे, और किस तरह से हमने server को use करना है, ठीक है, तो variables, simple, एक तो मैंने आपको syntax बताया था, कि PHP का जो भी syntax होगा, वो आपने ये लिखेंगे, जैसे less than, question mark, और PHP, this is the start of program, और question mark, और ये greater than sign है, ये end of the program, ठीक है, this is the start of the program, and this is the end of the program, इसके दर्म्यान अब आपने coding करनी है, तो variables को किस तरह से हम करेंगे, variable containing ये string, ये ये वरियाबल से प्रिंग भी, आप variable का तो पता है आपको, कि variable string भी हो सकते हैं, variable में, variable में numbers भी हो सकते हैं, तो यहाँ पर देखें, ये dollar sign दिखाओ नजर आ रहा है, और TXT, तो ये समझ लें, कि ये जो मैंने काम किया है, ये, that is variable declaration, एक तो simple, dollar sign A कर दें, dollar sign B कर दें, ठीक है, ये dollar sign X कर दें, ठीक है, बाकि जो ये वरियाबल को declare करना है, तो आपने जब भी declare करना है, तो dollar sign देना पड़ेगा आपको साथ, ठीक है, ये इस तरह कभी नहीं करना, कि int A करें, int B करें, ठीक है, float A करें, float B करें, ऐसे no, यनि, वो syntax नहीं है, syntax क्या है, कि आपने जब भी variable declare करना है, dollar sign साथ देना पड़ेगा, आगे variable का कोई भी नाम लगते, ठीक है, पेस के बगए, ठीक है, और इसी तरह से dollar sign और X, यहां पर क्या किया हुआ है, यहां पर simple आपको पता है, यह equal sign है, this is the assignment operator, और यह hello world जो है, जो inverted comma के अंदे लिखा हुआ है, यह assign हो जाएगा, TXT के अंदे, यह तो आपको statement का तो पता है, इसी तरह 16 जो है number है, वो इसमें चला जाएगा, तो इसमें यह mention करने की जुरूरत नहीं है, कि dollar sign यह इसमें हम string दे रहे हैं, या digit दे रहे हैं, या इसमें automatically typecasting हो रही है, automatically जो इसका जो interpreter है, इसका जो compiler है, या जो syntax है, उसमें automatically वो string को उसमें convert कर रहा है, ठीक है, आप जिस तरह का भी value करेंगे, वो उसको integer में ले लेगा, ठीक है, यह तो यह चीज होगी, तो सबसे पहले चीज, कि आपने variables को declare करना है हमेशा dollar sign के साथ, ठीक है, अब next page पर आजएं, यहाँ पर, कि a variable does not need to declare before adding a value to it, यहनी declare करने की हमें जरूरत नहीं है before adding a value, यहनी आप value बाद में भी declare कर सकते हैं, बाद में भी assign करवा सकते हैं, ठीक है, एक तो यह चीज, इन अब आभी example, उसकी तरह you do not have to tell PHP, आप यह भी चीज में बता चुका हूँ कि data type बताने की जुरूत नहीं है, PHP automatically उसको convert कर देगा variable to correct data type, उसमें correct data type जो भी आ होगी, मतलब यहां पर क्या है, एलो वाल डैसे ट्रिंग है, उसमें automatically convert करने लाए variable, 16 integer है, उसमें automatically convert कर लेना है, तो यह automatically convert करता है variable को to the correct data type, in a strongly type programming language, strongly type का मतलब यह होता है, कि variable आप अगर create कर रहे है, यह variable declare कर रहे है, उसके साथ आपको last one data type define करने पड़ेगी, यहां पर नहीं है ऐसा कुछ, ठीक है, यह यह पर आपको इस तरह का कोई syntax नहीं है, जास्त आपने int, float, double, कुछ दिखने की जूरूथ नहीं है, इस नॉर्मली टाइप language, आपने नॉर्मली dollar sign txt कर दिया है, यह लो dollar sign a कर दिया, dollar sign x कर दिया, variable create हो, ठीक है, तो in php the variables declared automatically when you use it, यह नहीं dollar sign से जब जैसे ही आप वही variable का नाम रिखेंगे, और इस तरह से क्या होगा, automatically variable create हो जाएगा, आप यहां पर देखें, simple setting variables in php are used for values that contain characters, यह आपके सामने variable, यह आप इसको test कर सकते हैं, इसमें कोई instant text error नहीं है, आप इस पुरे प्रोग्राम को simple, आपने HTML का same structure आपने बैसी ही लिखना है, और आपने body के अंदर जहां भी जिस जगह पे भी आपने php की coding start करनी है, वहां पे आप lesson, question mark, php दिखेंगे और question mark और greater than sign इसके दर मियान आप coding चूलू करते हैं, तो यहां पे देख लें, कि dollar sign txt hello world कर दिया, और मैंने echo text txt dollar sign भी दिखे साथ दिखा हुआ है, तो यह देखें, dollar sign txt इसमें hello world लिखा हुआ हुआ है, वो इसमें print हो जाएगा, तो echo का, जो echo that is used for print the statement, ठीक है, अगर आप इसको देखना चाहते हैं, मैं आपको इसको, इसकी चेक करा देता हूँ, किस तरह से आप इसको run करना है, अच्छी तरह clear हो जाएगा आपका, बसमें जैसे यह note pad है, ठीक है, आप तर यहां भी देखें, simple dollar sign, ठीक है, एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले, कि आपने server जरूर स्टार्ट करना है, ठीक है, और पिर मैंने web manager open करना है, ठीक है, web manager open करूँगा, अब यहां पर देखें, आपके start bar पिर web server नजर आ गया, यहां पर आप क्लिक करें, और start all services करें, ठीक है, अब आपका server start हो चुका है, ठीक है, अब मैं यहां पर यह जो file है, first.php की file है, ठीक है, यह वहीं पड़ी है, जह जो www का जो folder है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, dollar sign, dollar sign, txt, ठीक है, is equal to, और inverted comma में मैं लिख देता हूँ, पाकिस्तान, ठीक है, यह लिए, ठीक है, semicolon, ऐसे ठीक है, और इको आप कर दे, dollar sign, dollar sign, txt, ठीक है, यह लिए, semicolon, यह आपका variable print हो, अब इसको हम इसको execute कर लेते हैं, कैसे करना है मैं ब्राउजर रन कर रहा हूं तो आपने लेक्षर में मैंने आपको देगा कर बताया था आपने क्या करना है लोकल होस्ट है लोकल होस्ट यह निचे आपको आजाएगा आप यहां पर फर्स्ट यह देखिए आपको यह क्लियर हो गया कि आपने किस तरह से करना है मसला आप यहां एक और ले लेते हैं या डॉलर एक्स कर लें ठीक है इस इकोल टू और इसमें मैं सिक्स्टीन दे देता हूं यह देखिए आटोमेटिकली यह क्लियर हो जाएगा और यहां पर मैं यहां इको टी एक्स टी किया और इसके साथ ही जो है मैं कर देता हूं इको डॉलर साइन ठीक है और एक्स ठीक है अब यह आपको सिक्स्टीन प्रिंट करके दिखाएगा आपको इफ्रेश करते हैं यह देखनें सिक्स्टीन साथ आपको निकावर रहा है तो इस तरह से आप यहां पर एक यहां पर एक और काम करते हैं कि मैं अब यहां पर कोई अगर आडर आता है तो वह भी देख लीजिएगा देखें मैंने क्या किया कि पहले पाकिस्तान और 16 एक साथ प्रिंट आ रहा है मैं चाहरा था कि 16 अगली लाइन में आजाता है आप अक्सार ऊपर आ जाते हैं ठीक है मैं अभी बी यार का टैग यूज की है ठीक है लास्ट अक्र में उता है कि आप टैग भी यूज कर सकते हैं इसको रीप्रेश करता हूं यह अभी आपके सामने एर नजर आ रहा है आप इन्वाटेट को मा के अंतर में लिए ठीक है और वेरियाबल भी मैंने प्रेंट करवाया तो यहां रेप्लेश करता हूं इसको यह देख लें है पाकिसान उसने अगली लाइन में प्रेंट कर दी यह यह आप कर सकते हैं मुजीर इसमें और चीज़ें भी आप देख सकते है है लेकिन हाप को क्या करना है आपने इसका तuard समय करना क्या एप करना जो प्रैक्टिस है वो आपने करनी है ठीक है तो यह हो गया हमा पास थाडिख्सaufenवाड और इस तरह से यह वेरियापल हो गया आप अपकेंटनсон इसने आप जैसे के एक वरियाबर गरे है txt1, hello world, txt2, what a nice day. इन दोनों को आप में अगर जॉइन करना है, तो आप का युच्स को जौइन करना है तो आप का यूज करें कि डाट ओपरेटर यूज करें इसके रहे हैं इस तरह से यह डॉट ऑपरेटर से आपने को निक्रिया करना है और इस तरह से आपने जो वैरियेबल्स है वो आप प्रेंड कर लो इसमें एक फंक्शन है बिल्ट-इन पीसपी के अंदर एक जनरल सी चीजें आपको मैं बता रहा हूं जो बनी बिल्ट-इन है अपको से ट्रींग की लेंज बता देगा इस्टीर है अलो वर्ट करेंगे आपको इसकी आउट-पूल दिखाएगा ठीक है तो यह किसमें बिल्ट-इन फंक्शन है स्टीर लेंग ठीक है अपने क्या करना है आपने वह डॉलर साइंज यूज करना है बागी सारी चीजें से इसी जैसे कि यहां पर एक प्रोग्राम है आपके सामने तो यह डेट फंक्शन है ठीक है डी में दे रिया ठीक है कि डॉलर डी जो है इस इकल टु फ्राइडे अगर तो रॉड्ट होगी तो है बन आइस दे कर देगा पाल्श होगी कि वे तो हैवे नाइस दे हो जाएगा ती जिस जनरल सा सिंटेक्स है आप इसको अपना यूज कर सकते है इसको आप नौर्मलिया अपना इवन अडॉट ये प्रोग्राम जो फ्र तापिक को था तो आप इसकी आवने प्रैक्टिस करनी है और नेक्स लेक्टिटर में मैं आपको यह दोड़ा बता दूँगा और अब अरे सिंपल इसी है जैसे आप नॉर्मी कब्स में यूज करते हैं लेकिन कि नेक्टिटर में बैसी कि इसमें कि बनानीस ही का हूंगा जिसमें तमाम क्रेड अपरेशन, इंजर्ट, अपडेज, रीड यान अप्रिकेशन आपको भूई बना के दिखाएंगे तो वो इंशाला नेक्स लेक्टर में होगा तो अभी जितना है कि आपने फुछ कोशिश करनी है कि आपने इस भी इस पी को इंस्टॉल कर लें ठीक है, टेक केर, अलावाद आपको